देखिए, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक और राष्ट्रीय परिषद की बैठक जनता दल यू ने आहूत की है और वो बैठक आहूत स्वयं राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने ही की थी, Lalan Singh जी ने। बैठक में स्वयं ही उन्होंने प्रस्ताव दिया कि इस अध्यक्ष पद को आदरणीय नीतीश कुमार जी धारण करें। सब लोगों की भावना को ख्याल कर करके नीतीश जी ने स्वयं इस पद को धारण किया। इसके लिए मैं नीतीश जी को धन्यवाद भी देता हूं नए पद को धारण करने के लिए। ये बात साफ है, संगठन में फेरबदल होते रहते हैं और नीतीश जी के नेतृत्व में पार्टी मजबूती से काम करेगी, ये लोगों का मानना है। और इंडिया गठबंधन के एक मजबूत स्तंभ है नीतीश जी, इससे भी कोई नकार नहीं सकता। जो लोग इसको दूसरे दृष्टिकोण से देखने की कोशिश कर रहे हैं तो अन्य दलों में तो बदलाव होते हैं। अमित शाह जी हटे थे कि नहीं हटे थे? नड्डा जी आ गए, राजनाथ सिंह जी थे, गडकरी जी थे, बंगारू लक्ष्मण थे, सरदार आडवाणी जी थे। तो पदों पर आना जाना लगा रहता है। और जब कार्यकर्ताओं ने, पदाधिकारियों ने एक स्वर में नीतीश जी को अध्यक्ष बनने के लिए आग्रह किया और स्वयं Lalan Singh जी ने प्रस्ताव दिया, तो इसको संगठनात्मक प्रक्रिया का एक हिस्सा मानना चाहिए। इसको अलग दृष्टिकोण से कयास लगाने वाले वो लोग हैं जो लोग वनडे से ही इस महागठबंधन की सरकार को दूसरे नजर से देखते हैं।
इसी बात पर मैं आता हूँ, नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा कह रहे हैं कि लालू जी तेजस्वी को सीएम बनाना चाहते हैं और ललन जी लालू जी के करीबी हो गए थे, सो जदयू में टूट हो सकती थी, इसी डर से राष्ट्रीय अध्यक्ष को हटा दिया गया।
बिना बिना करीबी बिना करीबी के कोई नेता नहीं होता, गठबंधन नहीं होता। नीतीश जी, लालू जी, तेजस्वी जी, ललन जी, अन्य पार्टी के नेता एक दूसरे से मिलते हैं, दूसरे से नजदीकियां हैं और जब नजदीकी होती है तभी गठबंधन में रहते हैं लोग। और गठबंधन इसलिए है कि लोग आपस में मिले हुए हैं, दिल से, दिमाग से। तो इसको अलग स्वरूप देने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए। तेजस्वी प्रसाद यादव जी का संकल्प और प्रण और नीतीश जी का नेतृत्व, जिन कामों को मूर्त रूप दिया है, ये हिम्मत चाहिए करने वालों को। जाति आधारित गणना का प्रकाशन, आरक्षण का दायरा, नौकरियों की बौछार, दुनिया का कोई राज्य बिहार की तुलना न कर सकता, देश में तो कोई राज्य है ही नहीं जी। तो हम तो नियोजित शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा, ये प्रण और संकल्प तेजस्वी जी का और नेतृत्व नीतीश जी का। तो संकल्प जब पवित्र होते हैं, जनहित में होते हैं, तो नेतृत्व उसको स्वीकार करता। सरकार तो पहले भी थी, लेकिन संकल्प विहीन पार्टनर थे, उनका संकल्प ही नहीं था कोई जनहित के लिए। जो कर रहे थे नीतीश जी कर रहे थे।